आज आप सबका है जाच पत्र फोर आप बनाए भी होंगे कल रख में और आज हम बनवाते हैं सबसे पहले है खाली अस्थानों को भरे तो पॉस्चन नंबर वान में है एक स्वस्थ मनुष्ट का ताप खाली अस्थान आनि कितना डिग्री सेल्सियस या कितना डिग्री फारन हाइट होता है तो आप इसके पहले पढ़े हैं इसको क्योंकि जाच पत्र फोर में जितना भी कोश्चन है वो आप इसके पहले पढ़ चुके हैं इसलिए केवल 27 भर देंगे क्योंकि डिग्री सेल्सियस यहां पर लिखा हुआ है और या तो आन्थानवे दस्मनलव 6 डिग्री फारन हाइट तो ये दोनों जगा में दो भर देंगे पहला में दो जगा खाली अस्थान है दूसरा में है 40 डिग्री सेल्सियस बराबर खाली अस्थान डिग्री फारन हाइट आनि 40 डिग्री सेल्सियस को डिग्री फारन हाइट में चेंज करना है ये आप रख में कर लिजेगा चेंज 40 डिग्री सेल्सियस को डिग्री फारन हाइट में कैसे चेंज किया जाता है तो 104 भर दिये, दिग्रिक फारनायट यहां पर लिखा हुआ है, दूसरा में 104 भर आज़ा है, तीसरा में कहता है, चार आठ और नौ का आउसत, इन तीनों संख्याओं का आउसत ग्याद करना है, तो आउसत का आप फर्मूला जामते हैं, रासियों का योग बटा, रासियों की संख्या और चार आठ और नौ को जोड़ देंगे, और तीन संख्या इसलिए बटा तीन कर देंगे, और तीन से भाग देंगे, तो साथ आएगा, इसको रफ में आप करते जाईएगा, सारा कॉस्टन को रफ में करके देखिएगा, कि साथ कैसे आ रहा है, उसके बाद, चौ उसको कातिएगा, तो दो बटा तीन आएगा, और इस तरह से दो अनुपात तीन भारा आजाएगा, पांचवा में है, तीन घंटे में नब्वे कीमी की जात्रा की जाए, तब चाल कीमी प्रति घंटा होगा, चाल निकालना इसमें दूरी और समय दिया हुआ है, तो चाल ब प्रति घंटा तीन, काटेंगे तो तीस, आनि तीस कीमी प्रति घंटा होगा, तो प्रति घंटा लिखा हुआ है, इसके तीस के वल बाले, शिक्स नमबर में है, बीस मीटर प्रति सेकेंड की दर से, तीन सेकेंड में तय की गई दूरी, यहाँ पर चाल दिया हुआ है, तो दूरी निकालना है तो दूरी बरावर चाल गुने समय आनि 20 कुने 3 तो 60 मीटर तो 60 भराएगा इसमें 7 नमबर में है 60 कीमी प्रती घंटा की चाल से 90 कीमी जात्रा करने में घंटा समय लगेगा आनि कितना घंटा लगेगा समय निकालना है तो समय का सुत्र है दूरी बटा चाल तो दूरी है इसमें 90 कीमी तो 90 बटा 60 करेंगे फिर उसको काटेंगे तो 3 बटा 2 आएगा और जब उसको मिस्र भिन्द में तोड़ेंगे तो 1 पुर्णा 1 बटा 2 घंटा तो घंटा यहां निखा हुआ है इसमें यहां के वाले ही बराए आठ नमबर में है किसी दिन मुम्बई का ताफ 20 डिगरी सेल्सियस है फारन हाइट ताफ मापी में उसका मान क्या होगा आनि 20 डिगरी सेल्सियस को फारन हाइट में चेंज करना है तो इसका सुत्र है 20 डिगरी 20 गुने 9 बटा 5 ब्राइकेट बंद पलस 32 तो इसको कातेंगे 5 चौप के 20 अब इसको भुना करेंगे तो 9 चौप के 36 पलस 32 वराबर अर्षब डिगरी फारेंगे इसका एंसर हो गया नौमा में का रहा है कि जौन जौन जो है अपने परिच्छा के विभीन विश्यों में इस तरह का नंबर वो लाया तो उसका औसत अंक ग्यात करना है पांच विश्यों का नंबर यहां लिखा हुआ है अंग्रेजी गनीत हिंगी इतिहास सामाई मिज्यान इस तरह से 1,2,3,4,5 ठीक है तो औसत अंक बराबर आप जानते हैं औसत का सुत्र आप जानते हैं राशियों का योग बटा राशियों की संक्या लेकिन जब कहीं पर औ जिसे अंक का उसत निकालना है कहीं पर उम्र का उसत निकालना रहता है तो जब अंक का उसत निकालना है तो असत अंक उम्र का निकालना रहेगा तो असत उम्र वजन का निकालना रहेगा भार का तो असत भार और उसके अनुसार आप यहां पर सुत्र को चेज कर लेंगे त तो वूष अंक म्रावर सभी विश्यों कि अंकों का यो बटा विश्यों की संख्या क्योंकि आप सभी जानते हैं कि वूष को बनाना नाया 123 कोसरण के लिए अलग-अलग थोड़ा सा वर्ड चेंज हो जाएगा सुप्रभी कॉस्चन के अनुसा यहां पर विशयों का यंक दिया हुआ है और और असत अंक प्राप्त करना है इसलिए हमने लिख दिया और सभी विशयों के यंकों का योग बटा विशयों की संख्या तो सभी वि क्योंकि पांच विशय का नंबर है इंगलीज का गनीत का हिंदी का इतिहास का तथा सामाइन ग्यान है इसलिए पांच से भाग दे दिये तो 74 बार में ये 5 से कट रहा है डारेक्ट 74 बार में तो चोहता रंग किसका हो गया उसाता है नेक्स्ट क्वेश्चन है दस नंबर दस नंबर क्वेश्चन में मुंबई से यामदाबाद की दूरी 492 कीमी है ज़ि गुजरात मेल को मुंबई से यामदाबाद जाने में हाट उना के बटा दो घंटे लगता है तो गु 492 कीमी समय दिया हुआ है आठ पुर्णांग फेक बटा दो घंटे इसको विसम बिंड में चेंज किये तो 17 बटा दो घंटे तो चाल निकालना है और सक चाल जो निकलता और सक ही है तो और सक चाल निकालना है तो दूरी बटा समय 492 बटा 17 बटा दो तो 492 अकेले है 17 बटा दो तो अंस हर दोनों है इसमें तो 492 बटा एक गुने 2 बटा 17 गुना में हो गया था नहीं कटा नहीं कटा इसको गुना किये ता आया 984 और ये 17 का सत्रा 984 बटा 17 इसको फिर हम 20 भीन में चेंज किये और पुर्णांक तोड़े तो 57 पुर्णांक 15 बटा 17 किमी प्रती घंटा इसका चाल हुआ गुजरात मेल का असर चाल नेक्स कोस्चन और लास्ट एक 11 नंबर हम यहाँ बना गे हैं एक 11 नंबर कोस्चन में दिया हुआ है समय समय साथ घंटा बंगलोर सीटी मदरास सेंट्रल मेल को बंगलोर सीटी से मदरास जाने में साथ घंटे का समय लगता है जदी गाड़ी की उसत चाल एक वन पुर्णांग एक वटा साथ कीमी प्रती घंटा हो तो गंगलोर सिटी से मदराज सेंट्रल के बीच की दूरी क्या हो तो यहां पर समय दिया हुआ है साथ घंटे और चाल दिया हुआ है क्यावन पुर्णांच एक बटा साथ कीमी प्रती घंटा इसको घिसम भिंड के रुप में चेंज किये तो 358 बटा साथ कीमी प्रती घंटा तो दूरी निकाल दे जे दूरी बराबर चाल दुने समय चाल हो गया यह समय हो गया यह तो यहां साथ है तो साथ साथ कट गया तो बच गया 358 कीमी दूरी आ गया 358 कीमी में और इसी के साथ आपका ये जाज़ पत्र फोर आज पुरा हो गया जाज़ पत्र थिरी तो पहले हो गया था अभी आप लोगों का डेली का जो हमवर्क वाटसेप करना है वो जाज़ पत्र थिरी से चल रहा है और अभी कुछ दिन चलने दिजिए जब उसको अस्टॉप करेंगे उसके बाद पिर जाज़ पत्र फोर का अस्टार्ट करेंगे लेकिन कुछ अस्टुडेंट नहीं भेज रहे हैं ये बहुत ही गलत है और कुछ अस्टुडेंट्स जो है वो वीडियो को भी नहीं देख रहे हैं ठीक से बहुत student, बहुत कम समय देखते हैं यहां पर सब पता चल जाता है इसलिए यह मत शोचना कि नहीं पता चलेगा अगर आप उसको दो मिनट देख रहे हैं यहां पर पता चल जाएगा कि कौन दो मिनट देखा, कौन पूरा देखा, कौन आधा देखा इसलिए अभिभावकों से भी आज रहा है कि कृप्या आप बच्चों को जब मोबाइल देते हैं तो साथ में आप बैठे हैं तभी वो लोग देखेंगे वरना वे लोग नहीं देख रहे हैं यह बहुत ही गलत बात है इसलिए अभिभावक इस पर ध्यान दें धन्यवाद